करनाल सी एम सिटी में चोरी की वारदाते लगातार बढ़ रही है ऐसा लग रहा है कि चोरो को पूलिस का कोई भी खोफ नहीं रह गया आपको बता दें कि गत रातरी करनाल की पुरानी अनाजमंडी में घी कारोबारी के यहां पर अग्याद चोरो द्वारा लाखो रुपए क की चोरी करने का मामला प्रकाश में आया है दुकान के मालिक राजेंदर ने बताया कि उन्हें सूचना मिली थी कि उनकी दुकान के ताले टुटे हुए हैं वह दुकान पर आये तो दुकान के अंदर रखा हुआ समान अस्त व्यस्त था और चोर अलमारी से लगबग दो ला वारदात को अन्जाम दिया राजेंदर कुमार दुकान के मालिक ने कहा कि यहां पर आए दिन चोरी की वारदात होती रहती है परंतु पुलिस प्रशासन का इस और कोई भी ध्यान नहीं है वहीं सूचना मिलने पर पुलिस भी मौके पर पहुची पुलिस ने फिंगर पींट तो दोड़े वार के तोड़े वेजिए कमरा तोड़ा हुआ था और अंदर आने के बाद देखा तो मेरी सेफ जिसको ना कैश की तरह यूज करता हूं कैश रने के लिए रात को बचुई कैश वी थी तकरीबन दो लाग फंदरा जार पर कैश ची उसमें और एक मेरा सुटके स साज इसमें मेरी चेक लिए जागी है तो किसी की तुकान है मेरा रिफाइंड ओइल्स का काम है कितना वजे की बाद आज है यह अंदाजा दो सबाद और वजे की बाद पुलिस को फोल्मेंट करती है आप पुलिस को ख़़ए तो एक बहुत बटा रिजन है कि हमारे यहां अबजार में एक बड़ी उन्हें अब जाकर रखा और उन्होंने लोगी चदरे वैल करावे लगाई हूए अंची उनको परस्नेली रिपेस्ट भी कर ली डीजी आउविस में में लिखके लेकि अगर निकम में लिखके लेका आया ओनलाइन कम लेंड डाली हुई है लेकिन थी में कोई सनुवाई है नहीं दुकान जिखती नहीं चदरों की ओट में वाट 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 हो जटती है और फिर तो चोडिया दो हो चकती है हुआ है पुरी स्टैनिक जागे लिखके लिखकेस है ता जिसमें मेरी बैंक चेक लिखका हुए है तो आज आज आपके अरियम अपक दमार पी लार आसपास होगी। असपास चारे से लिए में चलती रहती है। आप लोग रोग सी आप लोग रोज यूज है। जया नाम अपना ? मेरा दाम लिबिंदर है। जगान अपना मुछ ए। तरी कमपनी है। ऐसे ही लेटेश को बरे पाने के लिए बेल इकन को ख्लिक करें हमारी चैनल को लाइज, शेर और सब्सक्राइब करें हैन्ने वाल J.B.D. Banquets Enterprise